पतनी ने बोली बड़ी बात कहा नहीं रह पाऊंगी प्रेमी के बिना पतनी के प्यार के बारे में पता चलने पर पती ने उसकी शादी प्रेमी से करा दी विदाई के वक्त पती खूब रोया मजेदार बात यह रही की शादी बड़ी धूम धाम से हुई दूलहे की बरात भी निकली और सभी रीती रिवाज निभाए गए चक के रीथाना क्षेतर स्थित सन्निग अन्वा में रहने वाला सच्चेतुर्फ गोलू गुपता प्राइवेट जॉब करता है गोलू की शादी जनपत फतेहपुर के मनजिल गाउं की शान्ती से एक सम्मेलन में गोलू को ये हसास हो चुका था कि शान्ती उसे पसंद नहीं करती गोलू ने पाया कि शान्ती चोरी छुपे किसी से घंटों मोबाईल पर बात करती है एक बार उसने पकड़ लिया तब प्यार की कहानी सामने आई शान्ती ने बगैर संकोच के माना कि वो पिछले तीन साल से रविवार नामक लड़के से प्यार करती है रविवार लखनव में रहता है शान्ती ने दो टू कहा कि उनके बीच रिलेशन थे वो उसके बगैर नहीं जी सकती गोलू ने बताया कि उसे शान्ती के प्यार के बारे में बिलकुल भनक नहीं थी गोलू के अनुसार शान्ती उसके साथ रहना नहीं चाहती थी इसलिए उसने भी दोनों की शादी कराने का फैसल लिया इसके लिए उसने अपनी फैमिली को भी रजा मन्त कर लिया उद्धार शान्ती ने कहा कि पूरा विश्वास था कि उसे उसका फ्यार मिलेगा शांती सच्चित के फैसले का अपने उपर एक बड़ा उपकार मानती है